Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 11 जुलाई 2004 के तीन प्रमुख समाचारों पे चर्चा करेंगे, जिसमें से पहला है सुप्रीम कोर्ट का एक निर्णय। इस निर्णय में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मुस्लिम महिलाओं को भी, तलाकशुदा मुस्लिम महिलाओं को भी धर्मनिरपेक्ष जो है उपचार जो उपलब्ध है भरण पोषण का, उनको प्राप्त करने का हकदार है। ठीक है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सीआरपीसी की धारा 125 के तहत जो भरण पोषण का अधिकार है यह धर्म के सेकुलर है, यह किसी भी धर्म के विशेष के लिए नहीं है और यह मुस्लिम महिलाओं के लिए भी है। साथ ही में उनका जो मुस्लिम महिलाओं के लिए जो अलग से कानून 86 में बना था वो भी है और ये भी है, महिला के ऊपर है कि वो कौन किस में वो किसको चुनती है। ठीक है, तो इसको समझने की कोशिश करेंगे क्या विवाद है, क्या कैसे है, क्यों ये बात कही गई है। दूसरा है, भारत ने उच्च सागर संधि, एक हाई सी कहा जाता है कि आपके हर देशों का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है 200 समुद्री माइल तक, उसके बाहर के क्षेत्र को हाई सी या ओपन सी कहा जाता है। उसको लेकर, उसके पर्यावरण, उसके जैव विविधता के संरक्षण को लेकर एक संधि सितंबर 2023 में की गई थी। भारत भी वो लगभग 20 सालों से चर्चा चल रहा है और भारत भी उसके वार्ताकार में रहा है। अभी उस पर उसने न हस्ताक्षर किया है न रेटिफिकेशन किया है, लेकिन भारत सरकार 8 जुलाई को कही है कि वो इस पर हस्ताक्षर और रेटिफिकेशन कर सकती है। समझेंगे क्या इसका महत्व है, क्यों महत्व है। तीसरा है, भारत के प्रधानमंत्री रूस के दौरे के बाद, यानी आ, वो रूस के दौरे पे थे 8-9 को, इसके बाद वहाँ से वो 9 और 10 के लिए जो है ऑस्ट्रिया के दौरे पे थे। एक यूरोपीय देश है ऑस्ट्रिया, और किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री का इकतीस साल बाद, इकतालीस साल बाद ये दौरा था और उस दौरान भारत और ऑस्ट्रिया के बीच आ, कुछ समझौते हुए हैं। उसको लेकर जो संयुक्त वक्तव्य है कि ऑस्ट्रिया साझेदारी बढ़ाने, भारत और ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया भविष्य के लिए साझेदारी बढ़ाने को लेकर जो है प्रयासरत करेंगे, तो उनको हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं। पहला है, तलाकशुदा मुस्लिम महिला भी भरण पोषण के धर्मनिरपेक्ष जो हकदारियां है या जो उसके उपचार है उसको पाने का हकदार है, सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है और उसमें भी खासतौर से जस्टिस बीबी रत्ना का कहना है। आइए जरा देखते हैं कि क्या मामला है। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने 10 जुलाई को तेलंगाना उच्च न्यायालय के एक आदेश के खिलाफ एक मुस्लिम व्यक्ति की अपील खारिज कर दी थी, जिसने उसकी पूर्व पत्नी को दंड प्रक्रिया संहिता या सीआरपीसी 1973 के तहत भरण पोषण मांगने की अनुमति दी गई थी। यानी सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका एक मुस्लिम व्यक्ति ने लगाया था क्योंकि उसकी पत्नी ने सीआरपीसी के एक एक्ट के तहत भरण पोषण के लिए अपील की थी, जिसके जिसको जो है परिवार न्यायालय ने या जो फर्स्ट ग्रेड मजिस्ट्रेट ने उसको फैसला दिया था। बाद में वो हाई कोर्ट ने भी, तेलंगाना का मामला है, तेलंगाना हाई कोर्ट ने दिया था और उस फैसले के विरुद्ध में ये व्यक्ति आया था सुप्रीम कोर्ट में और इसकी याचिका खारिज कर दी गई है। और इसमें जो बात कही गई है, न्यायमूर्ति बीबी नागरत्ना और न्यायमूर्ति जॉर्ज मसीह दो न्यायाधीश हैं, इनकी दो सदस्यीय खंडपीठ है। इसने कहा है कि एक मुस्लिम महिला सीआरपीसी की धारा 125 के तहत अपने पति से भरण पोषण मांगने की हकदार है, जो कि एक धर्मनिरपेक्ष कानून है। सीआरपीसी एक जो है सेंट्रल क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, वो किसी धर्म विशेष का कानून नहीं है। धर्म विशेष के अपने पर्सनल लॉ है वो तो है ही है, लेकिन भरण पोषण को पाने के लिए सीआरपीसी में धारा 125 के तहत ये कहा गया है कि हर कोई भी महिला, तलाकशुदा महिला जो सक्षम नहीं हो, अपने सक्षम पति से इस तरह के भरण पोषण पाने का हकदार होती है। और भले ही लिखा है, भले ही उनका तलाक धार्मिक व्यक्तिगत कानून के ही तहत हुआ हो, इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर कोई धर्मनिरपेक्ष कानून है जो भरण पोषण का उपचार देता है तो वह उसे पाने का अधिकारी है। इसको कहने के दौरान सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस हैं उन्होंने कहा कि जो सीआरपीसी की धारा 125 है, है ना, भारतीय दंड संहिता जो है क्रिमिनल क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, अपराध प्रक्रिया संहिता की धारा 125 है, यह सामाजिक न्याय की जो संवैधानिक अवधारणा है उसको बढ़ावा देने वाली है। तो देखिए क्या कहा है जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने। देखिए सीआरपीसी की धारा 125 संवैधानिक सामाजिक न्याय का एक उपाय है। संविधान में बहुत सारे सामाजिक न्याय को लागू करने के लिए जो बहुत सारे उपाय किए गए हैं, तो वो जो सामाजिक न्याय है उसका एक उपाय सीआरपीसी की धारा 125 है। ये बात सुप्रीम कोर्ट के दो खंडपीठ की जो अभी बीबी नागरत्ना और जॉर्ज मसीह की पीठ है, इन्होंने फैसला किया। और इसी तरह के फैसले सुप्रीम कोर्ट के पांच सदस्यीय संविधान पीठ ने भी की थी और उसके बाद के भी निर्णयों में किया गया था। जैसे देखिए इसमें कहा गया है, सीआरपीसी की धारा 125 कहती क्या है कि किसी भी व्यक्ति पर पर्याप्त साधन होने पर अपनी पत्नी या अपने वैध या नाजायज या अवैध जिसे भी कह सकते हो, अब तो इसको कहना थोड़ा सा अजीब है लेकिन लिखा है, नाबालिग बच्चे का भरण पोषण करने का दायित्व डालती है यदि वे खुद का भरण पोषण करने में असमर्थ हैं। ठीक है, तो अब इसे आमतौर पर नियमित अंतराल पर मौद्रिक सहायता, यानी ये कह रहा है कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो आर्थिक दृष्टि से सक्षम है तो वो अपन उस उसका दायित्व है कि वो अपने पत्नी या उस अपने बच्चे, नाबालिग बच्चे, चाहे वो वैध हो यानी पत्नी से हो या किसी और तरीके से हो, वो वैध या अवैध जो भी बच्चा हो उसके बालिग होने तक और अपने पत्नी के भरण पोषण के लिए वो क्या है, उत्तरादायित्व है और पत्नी और बच्चे का अधिकार है पति से ये प्राप्त करने का। यहाँ पे क्लैरिफिकेशन किया गया है कि पत्नी से यानी वाइफ से अर्थ शब्द में तलाकशुदा महिला भी शामिल है जिसने दोबारा शादी नहीं की है। यानी इसकी कोई पत्नी अगर वो तलाकशुदा महिला भी है और उसने दोबारा शादी नहीं की है और या आर्थिक दृष्टि से सक्षम नहीं है तो उसे भरण पोषण पाने का अधिकार है। इस फैसले इसी इसकी व्याख्या करते हुए न्यायमूर्ति नागरत्ना ने कहा कि जो सीआरपीसी की धारा 125 है, एक सामाजिक न्याय के उपाय के रूप में संविधान के पाठ, टेक्स्ट, उनके स्ट्रक्चर और उनके दर्शन में निहित है। देखिए क्या कह रही हैं, यह धारा संविधान के अनुच्छेद 15(3 के तहत, 15(3 क्या कहता है, महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान बनाने की शक्ति किसके पास है, राज्य के लिए। इसके साथ एलाइनेटेड है, संरेखित है। साथ ही में अनुच्छेद उनतालीस ई के तहत राज्य पर यह सुनिश्चित करने का दायित्व है कि वह नागरिकों को आर्थिक आवश्यकता के कारण अपनी आयु या शक्ति के अनुरूप न होने वाले व्यवसायों में प्रवेश करने के लिए मजबूर न करे। यानी यानी पंद्रह तीन कहता है राज्य को कि वो महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान बनाए, और उनतालीस ई कहता है कि राज्य ध्यान रखे कि नागरिकों की आर्थिक आवश्यकताओं को इस तरह ध्यान में रखे कि वो अपने आयु या शक्ति क्षमता यानी बलात् श्रम से रोकने वाली जो बात होती है कि अगर महिला को अगर भरण पोषण नहीं मिलेगा, आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है, ये ये जस्टिस नागरत्ना ने भी किया कि पतियों को समझना चाहिए कि अगर वो अपनी पत्नियों को आर्थिक रूप से सक्षम नहीं बनाते हैं तो ये उनकी जिम्मेदारी है कि वो उनका भरण पोषण करे। और ये हमारे संवैधानिक इन दो चीज़ें हैं, इनके अनुसरण में है, इनके संरेखण में है, ऐसा कोर्ट ने कहा है। ठीक है, और कोर्ट ने कहा है कि सीआरपीसी की धारा 125 के तहत भरण पोषण, मुस्लिम महिला तलाक पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी में मुस्लिम महिलाओं के लिए एक अलग बना था। जब शाहबानो का फैसला आया था, शाहबानो के फैसले को पलटते हुए या उसके आधार को समाप्त करते हुए भारतीय संसद ने एक कानून बनाया था। वो कानून राजीव गांधी के प्रधानमंत्री काल के समय, मुस्लिम महिला तलाक पर अधिकार भरण पोषण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। तो ये कह रहा है कि सीआरपीसी की ये धारा 125 देखिए, यह इस मुस्लिम महिला तलाक अधिकारों का संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत भरण पोषण के प्रावधानों के अतिरिक्त रूप में मौजूद है, न कि इसके खिलाफ। यानी कि कोर्ट कह रहा है कि ये जो प्रावधान है, ये सीआरपीसी की जो एक धारा 125 है, ये इसके अतिरिक्त है, यानी ये भी रह सकती है, वो भी रह सकती है, दोनों एक दूसरे के कंट्राडिक्टरी नहीं है कि मुस्लिम महिला है तो उसे ये मिलेगा, 125 नहीं मिलेगा। नागरत्ना ने कहा ये मुस्लिम महिला के सामने, और जस्टिस जॉर्ज मसीह ने कहा कि महिला के सामने ये विकल्प है कि वो इसके इसके थ्रू अपना भरण पोषण प्राप्त करे या सीआरपीसी की जो 125 धारा है उस पे उसके तहत प्राप्त करे। ये जो कि सेकुलर है, वो सभी धर्मों के लिए है, किसी भी लिंग जाति से नहीं मतलब है, उसको लेकर वो प्राप्त कर सकती है। न्यायमूर्ति नागरत्ना ने लिखा कि छियासी के अधिनियम को लागू करते समय संसद ने एक साथ और उसके बाद कभी भी तलाकशुदा महिला को सीआरपीसी की धारा 125 के तहत भरण पोषण का दावा करने के लिए मना नहीं किया है। यानी संसद ने जो ये कानून बनाया था इसमें ये कहीं नहीं कहा है कि महिला, मुस्लिम महिला सीआरपीसी के तहत भरण पोषण का दावा नहीं कर सकती। हाँ, मुस्लिम महिलाओं के लिए अलग से प्रावधान है। अब मुस्लिम महिला के पास विकल्प है कि वो उसे चुने या दूसरे को चुने। और यह स्थिति 2001 से जो है दानियाल लतीफ़ी, ये वो व्यक्ति हैं जो कि शाहबानो केस में, प्रसिद्ध शाहबानो केस में वकील थे, और इस जो एक्ट लाया गया था राजीव गांधी के सरकार को, इसको उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इसकी कॉन्स्टिट्यूशनलिटी को जो है उसको उसके विरुद्ध में अपील की थी। और उस फैसले में यह सुनाया गया था कि ये एक्ट अलग से प्रावधान करती है मुस्लिम महिला के लिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि यह सीआरपीसी के धारा के उल्लंघन है। तो आइए जरा सा शाहबानो वाला केस समझ लेते हैं, क्योंकि फिर से उसी उसी चीज को इसने पुनः जो है रेखांकित कर दिया है। ऐसा ही एक मामला मामला आया था शाहबानो का। शाहबानो मध्य प्रदेश का मामला था। शाहबानो बेगम नाम की एक मुस्लिम महिला थी। उन्नीस सौ अठहत्तर में एक मुस्लिम महिला ने धारा 125 के तहत अपने पति से अपने और अपने पांच बच्चों के लिए भरण पोषण की मांग करते हुए याचिका दायर की थी। लेकिन उसके पूर्व पति मोहम्मद अहमद खान ने तर्क दिया था कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के अनुसार उन्हें तलाक के बाद इद्दत अवधि के दौरान ही भरण पोषण देना जरूरी है। इद्दत अवधि वो जो तीन महीने की अवधि होती है उसी में वो देती है, जिसके दौरान वह किसी दूसरे व्यक्ति से शादी नहीं कर सकती। यानी तीन महीने के दौरान वह किसी से शादी वो महिला दूसरे से नहीं कर सकती है। उसी दौरान केवल मुस्लिम पर्सनल लॉ कहता है कि पुरुष उसको जो है भरण पोषण देगा, इसके बाद उसका दायित्व खत्म हो जाता है। तो इसी को आधार बनाते हुए इसके पति शाहबानो के पति ने जो है याचिका दायर की थी, मतलब उसके खिलाफ जो है कहाँ गया था, मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय में गया था, और उसने जब स्वीकार करके निर्णय सुना दिया था तो उसके खिलाफ जो है यहाँ पे आया था उन्नीस सौ अस्सी में। और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने भी तर्क दिया था कि न्यायालय मुस्लिम पर्सनल लॉ या शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1937 के अनुसार मुस्लिम पर्सनल लॉ को लागू करने के लिए बाध्य है। हालांकि उस समय के जो है पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ थी और उसकी अध्यक्षता कह रहे थे उस समय के चीफ जस्टिस न्यायाधीश वाई बी चंद्रचूड़, जो अभी चीफ जस्टिस हैं, इनके पिता अभी डी वाई चंद्रचूड़ हैं, उस समय वाई बी चंद्रचूड़ थे, वो उनकी अध्यक्षता कर रहे थे। और संभवतः वो भारत के जो जितने भी चीफ जस्टिस हुए हैं उसमें सबसे लंबे समय तक चीफ जस्टिस वो रहे हैं। तो उन्होंने निर्णय किया था और उन्होंने कहा था कि सीआरपीसी की धारा 125 जैसे प्रावधान धर्म की बाधाओं को पार करते हैं, यानी कि ये धर्म से बंधे नहीं हैं, चाहे पति पत्नी कोई हिंदू हो, मुस्लिम हो, ईसाई हो, पारसी हो, बुतपरस्त हो या बुतपरस्त नहीं हो, ये सब कुछ मतलब नहीं रखता है। वो एकदम धर्म के न्यूट्रल है, रिलीजन के न्यूट्रल है, पूरी तरह से सेकुलर कानून है। उसमें सिर्फ यही कहता है कि कोई भी पत्नी, उसमें तलाकशुदा भी पत्नी है, वो अपने पति से भरण पोषण पाने का अधिकार है। और इस तरह से अगर वो खुद का भरण पोषण नहीं कर सकती है तो सीआरपीसी की धारा 125 के तहत वो भरण पोषण पाने का अधिकार है और इस आधार पे उसने निर्णय दिया था। और इस निर्णय का काफ़ी विरोध हुआ था, काफ़ी मुस्लिम समुदाय में काफ़ी विरोध हुआ था और उसके कारण जो है या उसके प्रभाव में देकर उस समय के प्रधानमंत्री राजीव गांधी की सरकार ने तब मुस्लिम महिला तलाक पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 1986 लाया था और उसके द्वारा लाके शाहबानों के जो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय थे पांच जजों के संविधान पीठ को, उसको पलट दिया था। और इस अधिनियम में यह कहा गया था कि इद्दत अवधि के बाद भरण पोषण का भुगतान करने का दायित्व तलाकशुदा पत्नी के रिश्तेदारों या बच्चों पर या उनकी अनुपस्थिति में राज्य वक्फ बोर्ड पर लगाया गया था। हालांकि ये एक्ट जब लाया गया था तो उसको मुस्लिम महिला तलाक पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 1986 को चुनौती दी गई थी। यही शाहबानों के जो वकील थे उन्होंने, नाम था दानियाल लतीफ़ी नफीस अहमद सिद्दीकी, नाम बड़ा है तो दानियाल केस कहा जाता है, जिसके फैसले के ही जो है परिणाम जो का नज़ीर देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया है। उसमें यह मामला आया था कि एक इसका उद्देश्य, जैसे उन्होंने तर्क दिया कि 125 का उद्देश्य सभी धर्मों की महिलाओं को निर्धनता या डेस्टिट्यूट से बचाना है और यह अधिनियम मुस्लिम महिलाओं के साथ भेदभाव करता है, यानी जो राजीव गांधी के समय अधिनियम आया था 1986, क्योंकि उनके समानता के अधिकार अनुच्छेद 14, सम्मान के साथ जीवन जीने के अधिकार अनुच्छेद 21 का उल्लंघन करता है। इसके विरुद्ध में केंद्र सरकार ने तर्क दिया था कि जो पर्सनल लॉ हैं उनके आधार पे भेदभाव एक वैध आधार है और इस तरह से समानता के अधिकार का उल्लंघन नहीं करता है, ये तर्क दिया गया था। न्यायालय के मामले में जब चीजें गई थी तो उसमें एक कहा गया था कि न्यायाधीशों के संविधान पीठ ने अपने फैसले में इस अधिनियम की धारा 3(1 था उसकी रचनात्मक कंस्ट्रक्टिव व्याख्या की। उसमें लगाया कि पति को इद्दत की अवधि के दौरान, यानी कि उसके बाद के बारे में भी भरण पोषण कर करके उसी दौरान इतनी राशि दी जा सकती है कि वो बाद के समय के लिए भी ये चीजें चलती रही, यानी उसकी सकारात्मक व्याख्या की गई। और इसको भी ध्यान में रखते हुए कोर्ट ने उसको जारी रखने दिया कि जब तक वो दूसरी शादी नहीं कर लेती है तो तलाकशुदा महिला जो 3 महीने की अवधि है उसी दौरान ये प्लान कर लिया जाए कि आगे के भी भविष्य के लिए जो उसका भरण पोषण का खर्च आएगा उसे वहन करना है। तो उस तरह से लिबरल व्याख्या करके कहा कि यह मुस्लिम पति इद्दत से परे भी भरण पोषण का भुगतान करने के लिए जिम्मेदार है और इस अधिनियम को संवैधानिक बरकरार रखा था। और ऐसे में अब यही मामला हो गया था कि ये अधिनियम भी चल सकता है क्योंकि वो उसमें व्याख्या उसकी व्यापक हो गई है कि उसके बाद भी वो जिम्मेदार है और एक मुस्लिम महिला के पास ये अधिकार है कि वो इस अधिनियम के तहत जो 86 का अधिनियम है उसके तहत भरण पोषण ले या सीआरपीसी के धारा 125 के तहत भरण पोषण के लिए करे, जो सभी महिलाओं के, भारत के सभी महिलाओं के लिए है, सेकुलर उपचार है। और यही बात सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय में कहा है कि मुस्लिम तलाकशुदा महिला को धर्मनिरपेक्ष उपचार जो उसे उपलब्ध है संविधान के तहत उसे कोई रोक नहीं सकता है और इस आधार पे उसने ये अपना निर्णय सुनाया है। ठीक है, अगला जो हमारा समाचार है या आप कह सकते हो जो मुद्दा है जिस पे हम चर्चा करेंगे, देखिए ये डीप सागर में जो आ, इसको कहते हैं, क्या नाम, इन कौन सा वेल ही है, आ, इसका बड़ा अच्छा सा नाम है, नाम से लगेगा बहुत सबसे छोटा वेल है, लेकिन ये सबसे बड़ी प्रजाति होती है, डीप सी में पाई जाती है। तो इसमें है कि भारत ने उच्च सागर संधि, हाई सी या ओपन सी या डीप सी से अनु के अनुसमर्थन का मन बनाया है। पिछले सितंबर में एक संधि आई थी, नाम बड़ा है, उसको उच्च हाई सी संधि ही कहा जा रहा है। उस संधि के साइन करना और उसके रेटिफिकेशन दोनों को मन बनाने के लिए सरकार ने 8 जुलाई को कहा है। आइए जरा हम इसके समझते हैं कि क्या मामला है, चर्चा में क्यों है, क्योंकि सरकार ने कहा है कि वह जल्द ही उच्च समुद्र संधि पर हस्ताक्षर करेगी और इसकी पुष्टि करेगी, रेटिफिकेशन भी करेगी, क्योंकि सिर्फ संधि पर हस्ताक्षर करने से काम नहीं चलता है, उसको रेटिफिकेशन भी करना होता है, तभी वह संधि उस देश के लिए, जैसे कहा जाता है कि इसी संधि के बारे में बता दें, नब्बे से ज़्यादा देश इसके लिए इसमें शामिल रहे हैं। अब जितने देश अभी आठ नौ देश इसके हस्ताक्षर करता है और रेटिफिकेशन किए हैं, जब तक साठ देश इसको हस्ताक्षर करके रेटिफाई नहीं कर देंगे, उसके जैसे जब साठ देश रेटिफाई कर देंगे उसके तीन महीने बाद से ये संधि प्रभावी हो जाएगी। तो अभी वो लंबा दौर है, लेकिन ठीक है, भारत ने कहा है कि वो हस्ताक्षर भी करेगा, रेटिफिकेशन भी करेगा, क्योंकि यह महासागरों के पारिस्थितिकी स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए एक नई अंतर्राष्ट्रीय कानूनी संरचना है। देखिए एक चीज ध्यान रखिएगा कि महारा जो डीप सी है या सागर जिसे आप कह सकते हो हाई सी है या जो ओपन सी है, उसको लेकर कानून है, लेकिन उन कानून के पर्यावरण, पारिस्थितिकी और उनके हेल्थ को बनाए रखने को कैसे लागू किया जाए, इसको लेकर यह संधि विशेष तौर से लाया गया है। और पिछले साल वार्ता की गई यह संधि महासागरीय जल में प्रदूषण को कम करने, जैव विविधता और अन्य समुद्री संसाधनों के संरक्षण और उनके संरक्षण सतत उपयोग, यानी कि ये क्या करता है, जल में जो महासागरीय जल है उसके प्रदूषण को कम करना होता है, जैव विविधता को संरक्षण करना पड़ता है और उन जैव विविधता का कैसे सतत उपयोग, सस्टेनेबल उपयोग कर सकें। सस्टेनेबल ये नहीं कि उपयोग ही नहीं करना है, हम उपयोग करना है लेकिन वहाँ की जैव विविधता पारिस्थितिकी तंत्र को ध्यान में रख के करना है, ठीक है। चलिए, जैसे हम ये है किसके लिए, उच्च सागर संधि, तो जरा हम, अच्छा हाँ, इसका एक नाम भी है, उच्च समुद्र जो होता है किसी देश की राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र से बाहर होता है, इसीलिए इसका नाम रखा राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र से परे जैव विविधता पर समझौता, BBNG के रूप में जाना जाता है। तो राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र यानी जो लोगों का 200 नॉटिकल माइल का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, उसके बाहर जैव विविधता के संरक्षण को लेकर जो है ये कानून लाया गया है। क्या है उच्च समुद्र, क्या होता है, तो देखिए इसमें ये नीला वाला पानी है, तो इसमें तट से लेके 12 नॉटिकल मील तक ये कहा जाता है टेरिटोरियल सी, और ये इंटरनल वाटर और ये मिला के नेशनल एयर स्पेस कहलाता है। उसके बाद से लेके 200 नैनोमीटर 200 नॉटिकल मील तक जो है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन या विशेष आर्थिक क्षेत्र होता है, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय परिवहन हो सकता है, लोग आवाजाही में कह सकते हैं, लेकिन इसका कमर्शियली उपयोग वह देश जिसके स्पेशल इकोनॉमिक जोन में होता है वही करता है। ये जो 12 नॉटिकल माइल है ये उसका अपना पर्सनल स्पेस होता है, इसका एयर स्पेस भी उसका होता है, इसके सागर भी उसके होते हैं, इसका सब कुछ वही होता है। यानी एक तरह से कह सकते हैं हमारी समुद्री सीमा है, हमारी सीमा के रूप में काम करता है। उसके बाहर का जो 200 नॉटिकल मील होता है वो हमारा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है, बाकी चीजों के लिए रहता है, लेकिन उसका आर्थिक, जैविक और अजैविक दोनों तरह के संसाधनों का उपयोग इस समुद्री सीमा में 200 नॉटिकल मील में हम ही करते हैं, या जिस देश का होता है वो करेगा। उसके बाद के सागर को हाई सी, ओपन सी या डीप सी कहा जाता है, और ये अंतरिक्ष की तरह इसे भी संपूर्ण मानवता या संपूर्ण पृथ्वी का माना जाता है, ठीक है। और इस तरह के सागर के लिए अनक्लाज है, 82 का बना हुआ कानून है, उसके तहत ये संरक्षित किया जाता है। लेकिन चूंकि इसके बाद का सागर कहा जाता है ना, जो सबका है वो किसी का नहीं है, एक कहावत है ना, जैसे जो सबका है वो किसी का नहीं है, जो हमारा है हम तो उसकी देखभाल करते हैं, लेकिन जो सबका है यानी पार्क हुआ या पब्लिक प्रॉपर्टी हुई, वो उसको हम क्या करते हैं, सोचते हैं ये हमारा तो है नहीं, हम क्यों ध्यान दें। वही हाल ओपन सी, डीप सी या खुले सागरों का हो रहा है। कहने को तो पूरे मानवता का है, लेकिन उसका ध्यान नहीं दिया जा रहा है, इसलिए उसमें बहुत सारी समस्याएं आता है। तो देखिए जरा उच्च समुद्र क्या होता है। यह किसी भी देश के राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र से परे पाए जाने वाले विशाल खुले महासागर और गहरे समुद्र तल के क्षेत्र हैं। और इसे इसके बारे में देखा जाए तो पृथ्वी के सतह के लगभग आधे हिस्से और वैश्विक महासागर क्षेत्र का चौंसठ परसेंट हिस्सा कवर करता है। यानी जो ओपन सी है या जो हाई सी है, ये टोटल समुद्र का जितना भी क्षेत्रफल है उसका चौंसठ परसेंट और वैसे भी धरती का आधा जो है ये कवर करता है। और ये जो क्षेत्र है ये महान जैव विविधता बनाए रखते हैं, लेकिन पृथ्वी पर सबसे कम संरक्षित क्षेत्र भी बने हुए हैं, क्योंकि वही है जो सबका है वो किसी का नहीं है। जो क्षेत्र यानी जो जिसकी जिम्मेदारी सबकी जिम्मेदारी, मतलब एक उससे निकलता है कि किसी की भी जिम्मेदारी नहीं है, और उसी तरह की ये समस्या से ये क्षेत्र हाई सी ग्रसित है। इस हाई सी की बात करें तो इसमें अद्वितीय और अल्प अल्पज्ञात प्रजातियां रहती हैं। इसमें कई सारे प्रवासी प्रजातियां भी रहती हैं, जैसे व्हेल है, समुद्री पशु पक्षी है, कछुए हैं। और ये क्षेत्र देखा जाए तो इसमें ज़्यादातर समुद्री परिवहन होता है, सब कुछ होता है। और इस दौरान एक चीज़ और अगर आप लोगों ने देखा होगा कि सी बेड माइनिंग की बात चल रही है और ऑन क्लास ने पिछले जुलाई से ही समुद्री तटों में, ओपन सागर में, जैसे जो अपने अपने एक्सक्लूसिव जोन है उसका तो छोड़ दो, जो 200 किलोमीटर के 200 नॉटिकल माइल यानी लगभग 370 किलोमीटर के बाहर के इलाके में है, वहां पे भी अब उसने टेंडर देना शुरू कर दिया है आ, समुद्र के तट से खनन को लेकर। और उसको लेकर एक बात यह भी आ रही है कि जब खनन होगा, गतिविधियां होंगी, क्यों दिया जा रहा है? क्योंकि ये माना जा रहा है कि सागर एक ग्रीन इकोनॉमी के रूप में, ब्लू इकोनॉमी के रूप में ग्रीन इकोनॉमी को बढ़ावा देने वाले हैं। ऐसे में वो जो खनन हो और गतिविधियां हो, वो इसलिए कि वो पृथ्वी पर उस तरह के खनन को रोकेगा, लेकिन वहां पे जो पर्यावरणीय नुकसान हो रहा है, पारिस्थितिकी तंत्र को जो खतरा हो रहा है, साथ ही में जो वहां पे जैव विविधता है, पारिस्थितिकी तंत्र है, वह सिर्फ किसी एक देश विशेष या कुछ देशों का ही न हो, बल्कि उसका फायदा समस्त मानवता या जो विकासशील अल्प विकसित देश हैं उनको भी मिले, इसको लेकर भी जरूरी व्यवस्था थी। तो उसी सारी चीजों को लेकर देखिए ये सिद्धांत या उच्च सागर संधि कह रहा है कि एक ऐतिहासिक समझौता क्यों है उसी को लिए। जैसे जलवायु परिवर्तन पर 2015 में एक पेरिस संधि हुई थी ना, जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए, उसी तरह का उसी को उसी की तरह की इसको संधि माना जा रहा है उच्च सागर संधि, क्योंकि यह केवल उन महासागरों से संबंधित है जो किसी भी देश के राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र से बाहर हैं। क्योंकि जब किसी देश की राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र से बाहर है तो इसका मतलब है कि वह किसी उसके लिए कोई भी जिम्मेदार नहीं है। जब हमारे पास अधिकार ही नहीं तो हम जिम्मेदार क्यों या क्यों उठाने जाएं जिम्मेदारी, ठीक है। ये चीजें इसमें है। और इनमें से कई क्षेत्र संसाधनों के अत्यधिक दोहन, जैव विविधता के हानि और कई तरह के समस्याओं से ग्रस्त है। प्लास्टिक, समुद्रों में प्लास्टिक का बिखरना और ये सारी समस्याएं वो चीजें देखी जा रही हैं। इन सही चुनौतियों को देखते हुए इसको लाया गया है। हालांकि ऐसा नहीं है कि इसके पहले उस उच्च सागर को देखभाल करने के लिए कोई संधि नहीं थी, संधि थी। उसको क्या कहते हैं, संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून पर सम्मेलन अनक्लॉज 1982 में लाया गया था। ये जो है आ, सागर के बारे में राष्ट्रों की क्या सीमाएं होंगी, जैसे जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है आपका समुद्री सीमा, ये सारा निर्धारण इसी कानून के तहत होता है और किसी विवाद को यही कानून ये इसी के तहत निर्णय दिया जाता है। जैसे दक्षिणी चीन सागर में विवाद चल रहा है तो दक्षिणी चीन सागर के जो आसियान कंट्रीज थे अनक्लास में ही गए थे और उन्होंने कहा था कि नहीं, चीन का दावा गलत है, लेकिन चीन मानता नहीं। फिर भी ये वो व्यवस्था है जो सागर में सीमाएं निर्धारित करता है और जो सीमाओं से बाहर है, जैसे जो ओपन सी है या डीप सी है या हाई सी जिसे बोलते हैं, उसमें से जैसे बताया कि संसाधनों के उत्खनन को लेकर यही संस्था है जो अपना क्या करती है, सीबेड अथॉरिटी, इसी के तहत इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी बनी है जो सीबेड माइनिंग के लिए देती है। तो ये कानून है, ठीक है, 1982 का एक कानून है जो ये बताता है कि समुद्र और महासागरों पर वैध व्यवहार और उनके उपयोग के लिए व्यापक रूपरेखा तैयार करता है, ब्रॉडर। लेकिन इसका एक समस्या ये कि उनकी संरक्षण यानी सम, समुद्री संसाधनों की समाज पहुंच और उपयोग, जैव विविधता, समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र, यानी जो ये चीजें मांग करी उस सबकी बात करता है, लेकिन वो किया कैसे जाएगा। लेकिन अनक्लॉज ये निर्दिष्ट नहीं करता कि इन उद्देश्यों को कैसे प्राप्त किया जाता है। यहीं पर उच्च सागर संधि की भूमिका आती है और ऐसे में जब यह संधि लागू हो जाएगी तो यह संधि अनक्लॉज के तहत कार्यान्वयन समझौते में से एक रूप में काम करेगी, यानी ये अनक्लॉज का पूरक है। अनक्लॉज जो चीज नहीं कर पाता था कि कैसे उसका संरक्षण किया जाएगा, जैव विविधता और इस तरह का, वो ये प्रावधान करती है। तो क्या प्रावधान करती है, उसका उद्देश्य क्या है, तो देखिए उच्च सागर संधि के तीन उद्देश्य हैं, तीन मूलभूत उद्देश्य हैं। एक और उद्देश्य है वो इसी से निकलता है। देखिए इसमें क्या है कि समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र का संरक्षण और सुरक्षा, प्रोटेक्शन एंड जो है उसका प्रिजर्वेशन हो समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र का, ये इसकी मेन पहली पहला उद्देश्य है। दूसरा क्या है, समुद्री आनुवंशिक संसाधन या जो जैव विविधता है उस उससे काफी कुछ लाभ हो सकता है, उस लाभ का उचित और न्याय संगत बंटवारा हो, यानी केवल कुछ मुट्ठी भर देशों के या केवल कुछ देशों के पास न हो। एक तो पहले उसे संरक्षित करें, दूसरे उसका जो बंटवारा, जो लाभ मिले वो समान रूप से पूरे मानवता में या सभी लोगों के पास, कमजोर बड़े छोटे सभी देशों के पास जाए। तीसरा क्या है, किसी भी ऐसी गतिविधि के लिए अनिवार्य पर्यावरणीय प्रभाव आकलन की प्रथा की स्थापना जो संभावित रूप से समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र को प्रदूषित या नुकसान पहुंचाती है। जैसे धरती पर अगर कोई अभी माइनिंग की जाए तो उसके या कोई प्रोजेक्ट आता है तो उसका इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट होता है, ठीक है, लेकिन समुद्र में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं थी अनक्लास के तहत। और सीबेड माइनिंग जब दे रहा था तो पर्यावरणविदों को यही लग रहा था कि उत्खनन करा जाएगा, उसका पर्यावरण पे क्या प्रभाव होगा, इसके लिए तो कोई व्यवस्था है नहीं। तो उसके लिए भी यह संधि व्यवस्था करती है कि अगर कोई भी गतिविधि कर रहे हो तो यह ध्यान रखो कि उसका पर्यावरणीय प्रभाव आकलन या इम्पैक्ट असेसमेंट इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट जो है आपको करना पड़ेगा। और ये तीन तो मूलभूत उद्देश्य हैं। चौथा है कि विकासशील देशों को भी समुद्री प्रौद्योगिकी का हस्तांतरण और क्षमता का निर्माण, ताकि वो महासागरों का पूरा लाभ ले सकें और उनके संरक्षण पर भी योगदान दे सके। क्यों? क्योंकि मैंने अभी एक शब्द प्रयोग किया था कि जो ब्लू इकोनॉमी है उसे ग्रीन इकोनॉमी का एक बेहतर विकल्प माना जा रहा है कि समुद्र के जो संसाधन हैं उन पे जितनी निर्भरता होगी, धरती के संसाधनों पर और पर्यावरण पर उतना कम दबाव पड़ेगा। ऐसे में जो विकासशील देश है, जो कमजोर देश हैं, उन्हें भी उतना सक्षम बनाना है कि इस ब्लू इकोनॉमी का लाभ वो भी ले सकें, ताकि ग्रीन इकोनॉमी में और पर्यावरण के संरक्षण में वो मददगार हो सके। ठीक है, तो ये इसीलिए इसको लेकर ये कानून है। आइए जरा सा इसमें देखिए कैसे अपनाया जाएगा उस सागर का संरक्षण और उस तक समान पहुंच कैसे बढ़ाई जाएगी। तो देखिए इसमें क्योंकि अनक्लास ये जो व्यवस्था नहीं करता है कि कैसे किया जाएगा, तो वो देखिए कि कैसे बता रहा है। तो देखिए, समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र का सुरक्षा और संरक्षण राष्ट्रीय उद्यानों या वन्यजीव अभयारण्यों की तरह, जैसे हम राष्ट्रीय उद्यान या वन्यजीव अभयारण्य की संरक्षण करते हैं, उसी तरह समुद्री संरक्षित क्षेत्र मरीन प्रोटेक्टेड एरिया को डिफाइन किया जाएगा। और कई सारे का तो शुरू होना कर दिया गया, अभी संधि नहीं आई लेकिन चिन्हित किया जा सका है कि किन किन क्षेत्रों को संरक्षित क्षेत्र बनाया जाएगा। और इन मरीन प्रोटेक्टेड एरिया में गतिविधियों को रेगुलेटेड किया जाएगा और संरक्षण के प्रयास भी किए जाएंगे। साथ ही में महासागर बहुत बड़ी संख्या में जै विविध जीवन रूपों का घर है, इनमें से कई मानव के लिए बहुत मूल्यवान हो सकते हैं। यानी ये तो पहला वाला संरक्षण वाला उद्देश्य हो गया। दूसरा, जो महासागर बहुत बड़ी संख्या में विविध रूपों का घर है, उनमें से बहुत मूल्यवान हो सकते हैं, इनको लेकर क्या किया जाएगा? तो देखिए, इसके लिए यह उच्च समुद्र संधि यह सुनिश्चित करने का प्रयास करती है कि इन समुद्री जीवों के संसाधन से होने वाले लाभ, चाहे वैज्ञानिक अनुसंधान के माध्यम से हो या व्यावसायिक दोहन के माध्यम से हो, सभी के बीच समान रूप से साझा किए जाएं और इन पर किसी भी देश का मालिकाना अधिकार न हो। अब ये तो दूसरा उद्देश्य पूरा हो गया। तीसरा क्या है? यह संधि किसी भी ऐसे गतिविधि के पहले पर्यावरणीय प्रभाव आकलन अनिवार्य बनाती है जो समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र या संरक्षण प्रयासों को संभावित रूप से प्रदूषित या नुकसान पहुंचाता है। तो कैसे इन जो लाभ होगा, ये दू-, दूसरा वाला पहलू है, या जैसे कह रहे थे ना कि सभी को लाभ होना चाहिए विकासशील देशों को, उसको लेकर कैसे करेंगे, तो उसको संरक्षण की यही चीजें है कि उसको विकासशील देशों तक उसको पहुंच उपलब्ध कराया जाएगा। आइए जरा हम देखते हैं, अगला समाचार है कि भारत-ऑस्ट्रिया साझेदारी पर बढ़ाने के लिए संयुक्त वक्तव्य। भारत के प्रधानमंत्री 41 वर्षों बाद, यानी ये प्रधानमंत्री नहीं, किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री का 41 वर्षों बाद यूरोपीय संघ के एक देश ऑस्ट्रिया का दौरा हुआ है और ये दौरा महत्वपूर्ण है क्योंकि ये दौरा प्रधानमंत्री का रूस के बाद हुआ है। इस दौरे के दौरान कई सारे ऐसे समझौते किए गए हैं जो भारत ऑस्ट्रिया जो है, ऑस्ट्रेलिया बार बार निकल जाता है, लेकिन भारत ऑस्ट्रिया जो है भविष्य को लेकर करने के बारे में बात करते हैं। तो आइए जरा सा समझते हैं कि ये क्या, ये देखिए ऑस्ट्रिया के चांसलर यानी वहाँ के प्रधानमंत्री को चांसलर कहा जाता है और ये प्रधानमंत्री के सेल्फी ले रहे हैं। तो परिचय देखते हैं। तो देखिए, ऑस्ट्रिया के चांसलर कार्ल नेहमर के निमंत्रण पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 से 10 जुलाई 2024 तक ऑस्ट्रिया की आधिकारिक यात्रा पर रहे थे और ये किसी भारतीय प्रधानमंत्री की 41 वर्षों के बाद पहली यात्रा थी। जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं इनकी तो पहली थी भी, लेकिन किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री की 41 वर्षों बाद यह जो है पहली यात्रा थी। साथ ही में इस वर्ष दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंधों का 75वां वर्ष भी मनाया जा रहा है, यानी उन दोनों देशों के बीच का जो राजनयिक संबंध है वो भी 75 साल के हो गए हैं। यानी 75 साल पहले भारत ऑस्ट्रिया का 1949 में राजनयिक संबंध स्थापित हुआ था, तो वो भी इसमें देखा गया है। और प्रधानमंत्री यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जो वहाँ के चांसलर हैं, इस बात पर जोर दिया कि लोकतंत्र, स्वतंत्रता, अंतर्राष्ट्रीय शांति, सुरक्षा के साझा मूल्य, संयुक्त राष्ट्र चार्टर का के साथ नियम आधारित अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था, ये दोनों देश के बीच बढ़ती हुई साझेदारी के केंद्र हैं। यानी ये कुछ मूल्य हैं जो इन दोनों देशों के बीच साझेदारी के केंद्र हैं। इसके अतिरिक्त ये लोग भविष्य उन्मुखी द्विपक्षीय टिकाऊ आर्थिक और प्रौद्योगिकी साझेदारी, यानी आर्थिक और आर्थिक साझेदारी कैसी हो जो प्रौद्योगिकी पर आधारित हो और द्विपक्षीय भविष्य उन्मुख टिकाऊ हो यानी सस्टेनेबल हो, उस पर भी इन लोगों ने बल दिया है। जरा डिटेल में देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि भारत ऑस्ट्रेलिया के मध्य राजनीतिक और सुरक्षा सहयोग को लेकर क्या क्या बातें कही गई है। तो देखिए, भारत और ऑस्ट्रिया जैसे लोकतांत्रिक देश ने देशों ने अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय शांति और समृद्धि में योगदान देने के लिए मिलकर काम करने के महत्व को रेखांकित किया है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति में, और साथ ही में कहा है कि दोनों नेताओं ने कि अनक्लास यानी जो संयुक्त राष्ट्र का सागरों के लिए कानून है उसमें परिलक्षित समुद्र के अंतर्राष्ट्रीय कानून के अनुसार एक स्वतंत्र, खुले और नियम आधारित इंडो पैसिफिक के लिए अपनी प्रतिबद्धता को मजबूत करते हैं। दक्षिणी चीन सागर को चीन कहता है हमारा है, और वो कहीं ना कहीं इंडो पैसिफिक क्षेत्र के ओपन परिवहन को लेकर कहीं ना कहीं दिक्कत करता है, और ये ऑस्ट्रिया भारत के साथ वो बात जो भारत का मत रहता है या पश्चिम का जो मत है उसको भी मजबूत करने की बात ये कर रहे हैं कि अनक्लास के तहत इंडो पैसिफिक क्षेत्र ओपन होना चाहिए, खुला होना चाहिए, सभी के लिए उसका उपयोग किया जाना चाहिए। साथ ही में यूक्रेन युद्ध एक बड़ा मुद्दा है यूरोप को लेकर, और प्रधानमंत्री जी अभी गए ही थे। ऑस्ट्रिया को अगर आप देखेंगे तो ऑस्ट्रिया और स्विट्जरलैंड दोनों सटे देश हैं और दोनों देशों को यूरोप का एक जैसे बीच का ही है मध्य भाग माना जाता है और कहा जाता है कि ये तटस्थ केंद्र हैं, यानी ये लगभग तटस्थ रहे हैं, ये बहुत राजनीतिक उठापटक में नहीं पड़ते हैं। वियना आपको कई सारे अंतर्राष्ट्रीय और इस तरह के सम्मेलन वहाँ होते रहते हैं, तो वियना उनकी राजधानी है। तो इसको लेकर जैसे अभी स्विट्जरलैंड ने प्रयास किया था, लेकिन उसमें भारत को भी बुलाया गया था, लेकिन भारत ने मंत्रालय यानी राजनीतिक लेवल से किसी को नहीं भेजा था, क्योंकि भारत का मानना है कि रूस के बगैर उस शामिल किए यूक्रेन का मुद्दे का शांतिपूर्ण हल नहीं हो सकता है। यही बात प्रधानमंत्री जब रूस के राष्ट्रपति से कह रहे थे तब भी वो कहे थे। वही बात प्रधानमंत्री ने यहां भी किया है कि अंतर्राष्ट्रीय कानून और संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अनुरूप यूक्रेन में एक व्यापक और स्थायी शांति प्राप्त करने के लिए सभी हितधारकों, यानी जितने स्टेक होल्डर हैं, कौन हैं, अंतर्राष्ट्रीय लोग तो हैं ही हैं, लेकिन जो दो लोग युद्ध कर रहे हैं रूस और यूक्रेन, उसमें से किसी को भी छोड़कर शांति नहीं आ सकती है। और एक साथ लाने को, यानी दोनों सभी हितधारकों के एक साथ लाने और संघर्ष में दोनों बीच पक्षों के बीच एक ईमानदार और गंभीर जुड़ाव की आवश्यकता है। ये बात भारत ने कहा था रूस के सामने, और यही बात ऑस्ट्रिया, जो कि यूरोपीय संघ का एक ऐसा देश है जो कहीं ना कहीं न्यूट्रलिटी रखता है, वो भी ये बात कह रहा है। तो कहीं ना कहीं आप इसको समझिए कि रूस यूक्रेन युद्ध के युद्ध को शांति की तरफ ले जाने के तरफ भारत ने प्रयास, या कह सकते हो भारत के प्रधानमंत्री ने प्रयास शुरू कर दिया है। इसमें निश्चित रूप से आप कह सकते हैं कि अमेरिका भी पीछे की तरफ सहयोग होगा, उसमें बहुत सारी खिचड़ी पकती है, बाद में कोई सारी चीजें आती है, लेकिन एक ये बता रहा है कि ये उस दिशा में चल रहा है। साथ ही में सीमा पार और साइबर आतंकवाद सहित सभी रूपों में अभिव्यक्तियों में आतंकवाद की अपनी स्पष्ट निंदा को इन्होंने दोहराई है और यह भी कहा है कि आतंकवाद पर ढुलमुल रुख नहीं, जैसे चीन किसी जो भारत जो संयुक्त राष्ट्र संघ किसी को आतंकवादी कहता है तो उसको वो कुछ और कह के बचाने की कोशिश करता है, पाकिस्तान वो करता है। तो जो बातें अभी रूस ने इस आतंकवाद के मुद्दों पर भारत के साथ संयुक्त वक्तव्य में कहा है, वही सेम बातें ऑस्ट्रिया, अभी देखेंगे कल मैंने रूस का पढ़ाया था, ऑस्ट्रिया ने भी उसी बात को जो है संयुक्त वक्तव्य में भारत के साथ ये दोहराया है कि आतंकवाद आतंकवादी कृत्यों को वित्त पोषित, देखिए इस बात पर जोर दिया कि किसी भी देश को उन लोगों को सुरक्षित पनाहगाह नहीं देना चाहिए जो आतंकवादी कृत्यों को वित्त पोषित करते हैं, योजना और समर्थन और प्रतिबद्धता करते हैं, ठीक है। और देखिए सीमा पार और साइबर आतंकवाद सही रूपों को और अभिव्यक्तियों को आतंकवाद की अपनी सीमा परिधि में इसमें लेता है, यानी ये आतंकवाद की एक ऐसी व्याख्या करता है जो सभी तरह के आतंकवाद की निंदा करता है। और नेताओं ने, इन्होंने बताया कि जी ट्वेंटी के दौरान जो आईमेक सम्मेलन हुआ था, उस आईमेक को ऑस्ट्रिया ने समर्थन दिया है कि वो बेहतर चीज़ है और कहीं ना कहीं यह यूरोपीय संघ और भारत के लिए जुड़ाव का एक स्ट्रेटेजिक रूप हो सकता है। देखिए, भारत महत्वपूर्ण यूरोप के बीच वाणिज्य और यूरोप ऊर्जा की क्षमता और प्रभाव को महत्वपूर्ण रूप से आगे बढ़ाएगा, ये बात कही गई है। और दोनों नेताओं ने इस बात पर भी जोर दिया कि भारत और यूरोपीय संघ, भारत और यूरोपीय संघ के पास दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे जीवंत मुक्त बाजार है। यानी भारत का तो बड़ा बाजार बड़ा ही है और यूरोपीय यूनियन के पास भी है, बड़ा भी है और मुक्त बाजार भी है। और ऐसे में गहरे यूरोपीय भारत संघ संबंध पारस्परिक रूप से लाभकारी होने के साथ साथ सकारात्मक वैश्विक प्रभाव भी डालेंगे। ये बातें दोनों देशों ने पॉलिटिकल और सुरक्षात्मक मुद्दे पर कही है। आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो दोनों देशों के मध्य सतत आर्थिक भागीदारी का प्रयास, यानी आर्थिक भागीदारी कैसे हो, सस्टेनेबल पहलू पर होनी चाहिए। उसमें देखिए, दोनों देशों के बीच मजबूत आर्थिक और प्रौद्योगिकी भागीदारी को रणनीतिक उद्देश्य के रूप में, स्ट्रेटेजिक उद्देश्य के रूप में पहचाना गया है। इसमें अनुसंधान, वैज्ञानिक गठजोड़, प्रौद्योगिकी भागीदारी, नवाचार के महत्वपूर्ण महत्व को पहचानना है और आपसी हित में ऐसे सभी अवसरों का पता लगाने का आह्वान किया गया है कि कैसे संयुक्त रूप से इस अनुसंधान और वैज्ञानिक गठजोड़ और प्रौद्योगिकी भागीदारी में एक दूसरे का सहयोग किया जा सके। इसी में आगे कहा गया है कि जलवायु परिवर्तन को कोई सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेकर, तो जलवायु परिवर्तन पे जो यूएनएफसीसी के पक्षकार हैं, ऑस्ट्रिया भी है, भारत भी है, और ये बातें ये आईएफसी यूएनएफसी के तहत जो है नेशनल डिटरमिनेंट गोल के तहत है कि 2050 तक वो नेट जीरो करना है। हालांकि ऑस्ट्रिया को 2040 तक करना है, भारत को 2070 तक करना है क्योंकि विकासशील देश है, लेकिन करना दोनों को है, इसलिए इन दोनों ने प्रतिबद्धता जताई है। और इसको लेकर ऊर्जा संक्रमण, कैसे ऊर्जा का ट्रांजिशन किया जाए, जीवाश्म ईंधन के जगह गैर जीवाश्म ईंधन का, खासतौर से हाइड्रोजन के लिए ऑस्ट्रियाई सरकार की हाइड्रोजन रणनीति और भारत द्वारा शुरू किए गए राष्ट्रीय हरित मिशन, राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन जो है, इन दोनों के बीच में समन्वय स्थापित करने की बात किया जा रहा है ताकि नवीकरणीय ताकि नवीकरणीय या हरित हाइड्रोजन में दोनों देशों की कंपनियों, अनुसंधान एवं विकास संस्थानों के बीच व्यापक साझेदारी का जो है इसमें समर्थन किया गया था। और साथ ही में इन लोगों ने कहा कि टिकाऊ अर्थव्यवस्था के क्षेत्र सहित औद्योगिक प्रक्रियाओं, उद्योग फोर में डिजिटल प्रौद्योगिकी की बढ़ती भूमिका को भी ये मान्यता दी है। इस पहलू को ध्यान में रखिएगा क्योंकि अभी ये समाचार आ रहा है कि अदानी ग्रुप दस अरब से अरब डॉलर से ज़्यादा ग्रीन हाइड्रोजन में निवेश करने की बात कर रहा है। और प्रधानमंत्री जब ऑस्ट्रिया गए हैं तो वहाँ के सीईओ के साथ भी बैठक किए हैं और कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया का जो ऑस्ट्रिया सरकार की हाइड्रोजन रणनीति है और जो भारत की नेशनल हाइड्रोजन राष्ट्रीय हाइड्रोजन ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है, इन दोनों के बीच में सहयोग और देखिए देसी दोनों की देशों की कंपनियों को अनुसंधान और विकास के लिए ये आगे बढ़ाने का प्रयत्न किया गया है। इसीलिए देखिए कुछ और भी कारण है वो अभी बता देंगे, लेकिन ये कारण मेन है जो दिखाई दे रहा है, जिसके कारण आप समझिए संभवतः इकतालीस साल बाद भारत के प्रधानमंत्री ने ऑस्ट्रिया का दौरा किया है, क्योंकि इस क्षेत्र में सहयोग की काफ़ी संभावनाएं हैं। साथ ही में दोनों देशों ने कहा कि हम बहुपक्षिक सहयोग बढ़ाने पर भी बल देंगे, यानी बहुपक्षवाद, मल्टीलैटरलिज्म, संयुक्त राष्ट्र चार्टर के सिद्धांतों के प्रति अपनी प्रतिबद्धता की है और ये कहा है कि नियमित द्विपक्षीय परामर्श और समन्वय के माध्यम से इन मौलिक सिद्धांतों की बात करेंगे। साथ ही में दोनों लोग एक दूसरे को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में व्यापक सुधार जो होगा उसमें एक दूसरे की ये मदद करेंगे। ये सारी मीठी मीठी बातें की गई हैं। इस ये क्यों किया गया था, अगर समझिए कि एकाएक क्यों किया गया था, तो इसमें दो तीन चीजें लोग बताते हैं, लिखने की बात नहीं है, मैं बताने की बात बता रहा हूँ, लिखने वाली बात सारा पढ़ा दिया हूँ, समझाने के लिए बात बता रहा हूँ क्यों प्रधानमंत्री गए हैं ऑस्ट्रेलिया जैसे छोटे से देश में। एक तो ये है कि रूस यूक्रेन युद्ध को कहीं ना कहीं उसको समाप्त करने की तरफ पहल चल रही है और इसको किसी ने, अब देखिए ऑस्ट्रिया है जो न्यूट्रल ही रहता है, यानी ज़्यादातर देशों के साथ उसके, यूरोप के देशों के साथ उसके संबंध है, और यूरोप के देश रूस यूक्रेन युद्ध के ज़्यादा नज़दीक नुकसानदायक हैं बनस्पति अमेरिका के। अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप ने कही दिया है कि हम सत्ता में आते ही दो एक सप्ताह के अंदर यूक्रेन युद्ध बंद हो जाएगा। तो वो कब बंद होगा? डोनाल्ड ट्रंप मदद करना बंद कर देंगे नाटो को, एक दिन में ही समाप्त हो जाएगा। इसको लेकर कहीं ना कहीं यूक्रेन को भी समझ में है और यूरोपीय देशों को भी समझ में है, इसलिए इस युद्ध के प्रति लचीला रुख, शांति के प्रति लचीला रुख अपनाने की बात प्रधानमंत्री रूस के राष्ट्रपति से भी कहे होंगे, उनसे भी आश्वासन कुछ मिला होगा। इसीलिए याद करिए कि हॉस्पिटल वाली घटनाओं, जो बच्चे जो है बच्चों की जान गई है, उसको मोदी, पुतिन के सामने ही मोदी ने उसकी भर्त्सना की है, निंदा की है। शायद ऐसा करना अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है। तो ये सारी चीज़ें चल रही है। दूसरे हरित हाइड्रोजन को लेकर बहुत सारी बातें की गई है। और तीसरे एक बात और है जो थोड़ा सा पॉलिटिकल है। पॉलिटिकल इसलिए है कि आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री ने सदन में अभी कहा था कि एक इकोसिस्टम काम कर रहा है। भारत में जब चुनाव हो रहा था, रूस के राष्ट्रपति ने मई में ही कहा था कि अमेरिका भारत के चुनाव में हस्तक्षेप करना बंद कर दे, उसकी लोग विरोध किए थे। देखिए, रूस का राष्ट्रपति है, इतने दिनों से राष्ट्रपति है, केबीजी में वो रहे हैं, तो दुनिया में क्या चल रहा है उनको तो पता होता ही है, हर देश को पता रहता है कि कौन हस्तक्षेप कर रहा है, कौन क्या कर रहा है। और इससे जिस तरह से नैरेटिव, जिस तरह से एक रिपोर्ट आई है, बाद में मेटा की आई है कि या ओपन एआई के आई थी कि इसराइल की एक फर्म है वो इस तरह की चीज़ें नरेट बनाने की कोशिश कर रही है। मेटा रिपोर्ट में आया था, सॉरी हाँ माइक्रोसॉफ्ट की रिपोर्ट में आया था कि चीन हस्तक्षेप करने की कोशिश कर रहा है। आपको याद होगा आप जॉर्ज सोरस का नाम, जॉर्ज सोरस की एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूरोपियन यूनिवर्सिटी वियना में स्थित है, जो माना जाता है कि इस तरह के नैरेटिव को बनाने के लिए कि दूसरे देशों में रिजीम चेंज करने के लिए वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे प्रयास किया जाता है। तो कहीं ना कहीं एक ये भी एक मैसेज माना जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी का ऑस्ट्रिया दौरा ऑस्ट्रिया सरकार को ये साथ लेने में या कह सकते हो इस प्रक्रिया को कुछ जानने में, कुछ चीज़ें बढ़ाने में होगा कि इस दिशा में भी भारत आगे करेगा। क्योंकि देखिए जब आप आगे बढ़ते हो ना, बहुत सारी चीज़ों के लिए आ, आप में लगता है कुछ और, उसके अंदर कुछ और होता है। बस इससे ज़्यादा यहाँ नहीं बताएंगे, बाकी जब कुछ होगा तो देखिएगा। अभी जो लिखने के लिए है भारत-ऑस्ट्रिया का संबंध, वो सारी चीज़ें यहाँ पे हमने बता दी है। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी पढ़िएगा। इससे जुड़े हुए प्रश्न हमारे वेबसाइट पर आपको मिल जाएंगे, जाके वहाँ पे आप सॉल्व कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आपको मिल जाएंगे वहाँ पे। बाकी पढ़ते रहिए और एंजॉय करते रहिए। नमस्कार, धन्यवाद।